आखिर ऐसा क्या हुआ कि आप नेता अतिशी ने अपनी ही पार्टी के दो दिगज नेताओं का नाम ले लिया आखिर क्यों अतिशी ने सौरभ भारदवाज, मनीश से सोधिया और सतेंद्र जैन का नाम अपने प्रेस कॉंफरेंस के दोरान बार बार लिया साथ ही आप आदनी पार्टी नेता अतिशी ने बीजेपी और एडी पर जम कर निशाना भी साधा और दावा किया कि एडी ने दिल्ली के सियप अर्विंद केजरिवाल को जेल भेज कर सरासर गलत किया दरसल ये सब तब हुआ जब आज याने दो अपरेल की सुबा ही आम आदनी पार्टी के नेता और दिल्ली की मंत्री अतिशी ने प्रेस कॉंफरेंस कर बीजेपी पर कई आरोप लगाए बीते दिनों अतिशी ने ये भी दावा किया था कि बीजेपी ने उनको पार्टी में आने के लिए बड़ा ओफर किया था इतना ही नहीं बलकि अतिशी ने ये तक दावा किया कि उन्हें कहा गया है कि या तो बीजेपी जोइन करके अपना राजनितिक करियर बचा ले या अगर पार्टी जॉइन नहीं की तो आने वाले एक महिने में एडी की ओर से गिरफतार कर लिया जाएगा। अतीशी ने कहा कि मेरी करीबी व्यक्ति ने बताया कि प्रधानमंत्री और बीजेपी ने मन बना लिया है कि आम आधी पार्टी के सभी लोगों को कुछ चलना है। पेड़ साल से मौझूद है। ये बयान एडी की चार्जशीट में भी है। ये बयान CBI की चार्जशीट में भी है। तो आज इस बयान को उठाने का क्या कारण था। इस बयान को उठाने का कारण था कि अब भारतिय जंता पार्टी को लग रहा है। के अर्विंद केजरिवाल, मनीश सिसोधिया, संजे सिंग, सतिंदर जैन के जेल में होने के बावजूद भी आम आदमी पार्टी एक जुटता के साथ, आम आदमी पार्टी मजबूती के साथ, अभी भी जमीन पर लड़ रही है और जो राम लीला मैदान में राली हुई, जिस भारी संख्या में लोग आए, जो जन सहलाब आया, उनको अब समझ में आ गया है कि आम आदमी पार्टी की नेक्स्ट लाइन ओफ लीडर्शिप को भी गिरफ्तार करना पड़ेगा, आम आदमी पार्टी के चाहे मुझे सौरभादवाज को, रागर चड़ा को, दुर्गेश पाठ़क को, अब वो जेल में डालने का प्लान बना रहे आगे प्रेस कॉंफरेंस में अतिशी ने लोगों को समझाया कि कैसे सीम अरविंद केजरिवाल जेल के अंदर से सरकार चलाएंगे, जात ही उन्होंने ये भी कहा कि अरविंद केजरिवाल को दिल्ली विधान सभा में प्रचंड बहुमत प्राप्त है, इसलिए अरविंद क केजरिवाल का कोई कन्विक्शन नहीं हुआ है, कन्विक्शन छोड़िये, आज तक अरविंद केजरिवाल चार्जशीट भी नहीं हुए, नमबर वन, दूसरी बाप, इस देश का सम्विधानिक प्रावधान ये कहता है, कि कोई व्यक्ति, चीफ मिनिस्टर नहीं रह सकता उसे चीफ मिनिस्टर के पद से इस्तीफा देना होगा, अगर वो अपने हाउस की मिजॉरिटी नहीं इंजॉय करता, अरविंद केजरिवाल इंजॉय इंजॉय इस दो ओर वेल्मिंग मिजॉरिटी ओफ दे डेली असेंब्ली, तो इसलिए अरविंद केजरिवाल के इस्ती स्टीफा देने का कोई भी कारण नहीं है अगर आज अर्विन के जिवाल स्टीफा दे देती हैं तो यह भारतिय जंता पार्टी के लिए एक बहुत सीधी और सरल एक सोपी तयार कर देती है एक स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर तयार कर देता है जिस तरहां उन्होंन से प्रिवेंशन और मनी लॉंडरिंग एक्ट में हर विपक्ष के मुख्यमंत्री के उपर केस कर दो उसके बाद उसे गिरफतार कर दो और फिर तो कि सम्विधानिक संकट पैदा हो गया है इस्तीफा दो वर्ना हम राष्टपति शासल लगाएंगे इससे आसान तरीका भार कर जरूर बताएं इसी तरह की खबर उटले देखते रहें सहार समय डिजिटल